वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते अकाल प्रग्दिस सिफ़सादे प्रोग्राम एक उंकार विच सासंगर जी आप चीदा स्वागत है सासंगर जी सारे जान दे हां कि गुरु नानक देव जी ने सिखी दा बूटा लाया ते उस बूटे नू सीचया सिखी दे असूला दे नाल एक नवा पंथ चलाया लोका नू जगाया सुचेद किता ते एक परमात्मा नाल चोड़ेया ते उसे सिखी दे बूटे नू दस जाम्या विच आके सीचया गया ते एक गुर्सिक दी मन्जिल यानि खाल सा तयार किता गया साहिब कमाल शी गुरु गुरु बिसिंग जी ने विसाकी दे मोके पंथ सिनादी बंग करके एक अजेहा पंथ चलाया जेने एक सुचजे जीवन जाच दी नी रखी नाल दे नाल एक जुल्म ते जबर दे खिलाफ लड़न वाली एक वड़ी शक्ती नू तियार किता ते सात संगे जी आज आज असे अपने विचार विचुल्म जीは कोशिश करांगे समजन दी विचारण की एक खाल्सा विशाकी नोहीं क्यों बनाया किया ते की कारण ने की खालसा जड़ा की खालसा शब्दे केरे अर्थ ने यह वी असी समझन नी कोशिश करांगे ते अज एक कोंकार दे सफर विच साधिनाल हम सफर बरनवास ते मजूद ने सोहन सिंग खालसा जी जेड़े एक उग्ये तियासकार वज़ो अपने सिवा वने भाल ते सानु ए बोण मिल देने मैं हो परम पुरक को दासा देखन आयो जगत तमासा जो हम को पर मेसर उचर है ते सब नर्क कुंड मैं पर है मोको दास तवन का चानू या मैं पेद ना रंच पचानू पर लिखन वाले लिग देने कल मैं करणहार निरंकार कलाधार जगत के दारबे कोु गोबिंदि सिंह आए उसरे नाल विक दुर्जन्स केमार विको संक्ट नेवार वे को खाल सा Чтобы नाया है असुना दा नाश कर करनवासे यानि जिनामन इनकदि बिर्टिती एसरव होग से नाल दे नाल 2020 सच्च दा पर जडे खाल से ड ninete secondo अभ्रय जानना चाने है। तिस समुक शरुआत हुँ समझना पयेगा। ति अज असी अपनी सतर्म विचार विच में यह कौशिश ल्यायाare। ति सोन सेश्डी जससार अज असी अपनी सितर्म विचार विच विचार करन सए रहे हैँ। विसाखी दा पूरा वारे है, खालसे दी, सरजना, जिरी कही जान दी है, कि विसाखी नू खालसा सरजी आ गया है, विसाखी एक खास, पंजाबी दी खास एक तिहार भी है, पर जिकर अज़े अपने तर्म विचार दे विशेवल देखने आता है, गुरु संगत की नी, खालस गुरुनानक दे जी ने सिक्की शुरू किती, खालसे तक तर जड़ सफर है, उस सिक्की कहोगे है, गुरुनानक सच्चे पाठशा जी ने इस जक्जलन देन उतारन ले, चार अदासिया किती है, ज़ड़ों साहिब शिरी गुरुनानक सभची तीजी अदासी बच, सुमेर जिनु केंदेने ओ कलाश पर बताइसल दे बिच जी उत्थे जन देने ते उत्थे सिद अंदे मुकावले गुर्णानक पाच्छा जी जवान वस्ता जाए ओगुर्णानक साब जी नू बाला कहे के संबुनन कर रहे हैं ते एक सवाल कर दे हैं कि गुर्णानक साब जेड़े पंथ दी गल्द तुसी कर रहे हूं उस पंथ दाधार की होएगा जीड़ा सिखी दा मेल तुसी बनाना वो खड़ा काते करना ते गुर्णानक साब ने किया सिखी दा मेल जीड़ा ओशभत संगत ते खड़ा करना जी अब्द गुरू सुर्त तो न चेला बिलकुल ते इत् सच्चे पाज्षाज़ी ने समुची लकाई न एस ब्रेमन दे सिर्जन हार समेत जीवाने जेडा जेने सिर्ज़े जेजरे ओनु सेवन ला जेडा कुम देता है जेडाई जेडा अपना सवाल ही है गुरसंगत की निध == सब तो पंध हीला गुर्नानक सच्चे पाज्छा जीने सथ संगता संगत बुरी भी हो सगती लेकर सच्छी संगत कैम करना अपदेश दिटा ओदेश मनुख ने परमात्मा देना अपधिके में होना है एक जड़ा अपदेश दिटा मेरे खाल नालता पूरे देश वस्ते नमासी क्योंकि सारे विद्विश् रहा है निसी गुर्णानक सच्चे पाज्छा जी ने देश नो नी बिशप पाइचारे दा अपदेश देटा सुच्छे संसार नो एक अंग्रेजी बिद्वान दी गल में नो याद आउं दी है ओ लिख देए फौर गुर्णानक नो लैंड वास फॉरन एंड नो मैन वास एलियन ओ लोग जेड़े आज इसे मनने जाना दूजी तार्पी तो आए ने गुर्णानक सच्चे पाज्छा जी ली कोई भी तर ती पराई जा बेदेशी ने सी ते कोई भी बंदा एलियन ने सी किते होर गया तो आया हो बे उना दी रहमत दी बक्षश हर एक मनुखते होने गुर्णानक सच्चे पाजच जे गुर्ण साब दे अनदर जिड़ा इस संकल पे गुरु दी संगत नूखाल सा कीता अप इस्थ शुरू कर दे है पहला निजी तोर ते मनुक ने गुर्णानक सच्चे पाजच प्रमात्मा या पर्मात्मा इसे कोई फरक ना रहाए पांई तो हई यह सोने दिया दिया उपझव पानी तो हुई या ते दोनों ओदे बिच्चे अपेद हो जा देने यानि रभी गुण सिर्फ अपने तक गी रखे सिक्षा तक देनों पचाया ये इन्वादी सिक्षा पचाया कि तुसी प्रमाप मच एमे अपेद होना गुर्णानक सच्चे पाच्चा जी ने जदो ए उपदेश देता दे गुरू गुर्ण साब दे अंदर ओ संकलप मजूद है ये नू गुर्णानक सच्चे पाच्चा जी समुची में रुक्ता नू देना चाओ देसी बेगम पुरा सहर को ना दूख अंदो नहीं ते उठाओ ना तस्वीज खराज ना माल खौफ ना खता ना तरस जवाल गुर्णानक सच्चे पाच्चा जी ने इद्दान दे शेयर दी कल्पना किती है ते जी करसी तुझ ससंगत दी घल किती ते सफ़ खालसे तक चलता है ते खालसे तक कि क्यों खालसे लों की मन्जिल मनें आगधिया । जिए मनुख़्ी पर किरिया जी ढी है मनुख़् दी त्रकीदी पर किरिया दे सिlaration संगत रहे हैं सस्टेंड कॉंटीनूस प्रसेस आफ दा बैटर हुमन जेड़ी ए परके लिया सत संगत जेड़ी गुरु संगत दी परके लिया गुरुनानक साथ दे शुरू किती खालसा एदा पीक है एदा शिकर है एओ मनुख्ख जड़ा साबसूरत है ओ मनुख्ख जड़ रहा एओ मनुख्ख जड़ा निर्वेर एओ मनुख्ख जड़ा ग्यानवीर भी है अगे पाई गुदास नूज्जा जी लिख देने गुर संगत की निखालसा जेड़ी संगत गुरुनानक सच्चे पाच्छा जी ने इन फ्रादी ताउर ते कार्द कड़िया मजमूई ता रखे जेड़ी गुरुबानी विच जेड़ी सिधान्त नू दर्ज किता गया उसे नू अमली तोड़ते खालसे दे रूप इस बढ़ाया गया ते सानू एक खालसा अज वी गुरुसिक्की सरूप इचत हुंदा है तो सानू ओदी विच दस्मेश पिताशी गुरुगों प जानू दिया असी खालसेदी सर्जना पेला सिधना तो पहला असी ओदा मौका देखने हैं जी विसाकी दा मौका है जी असी जारदा एकट है जी बड़ा एकट कुरुगों विसंजी ने किता इस तरह मतलब है कि हुक्म नामें भी पेज़ी होना गया जी बिल्कुल थे खाल विसाखी दाही दिन क्यों चुने आगया खोर भी दिन कोई हो सकदा है पाइजसपाल सिंग जदो असी इतिहास दे सुनेरी पने फोल दे ना विसाख पला साखा बे सारे उदो नमी अमंग नमी तरंग नमा जोश नमा खून ए सारा कुशंदा जड़ा विसाख शाब दे एद भी अपने आप चारते है जड़ा जड़ा संसार दे उत्ते सूरे सब तो ज़्यादा हाइट दे हुंदा खाल से नु पादशाजी ने पूरी हाइट दे रखे या पीक दे रखे या शेकर दे रखे अगर्वानी दे अंदर इना निशत्रांदा होर भी जिकर है गुरू अमदास पाच्छा जी सेवा तो प्रवान होए पहली गलते बाणी सुन दे जिड़े फैदे ने वो गुर्णानक दे का रतो ही पता लग सकते है गुरू अंगद पाच्छा जी ने पाई जोतों खडूर साब दे बच बानी सुनी करपारपर साब गए उनिस सुकत्त पंदरा सुकत्ती दे बच सेवा करके प्रवान चड़े ते गुर्णानक दी दूजी जोत बने गुरू अमर्दास पाच्छा जी ने बतार बाबा अमर्दास बीबी अमरो जेड़ी बेटी है गुरू अंगद पाच्छा जी दी ते गुरू अमर्दास जी दे प्राह दतार चान जी दे सुपत्तर बाबा जस्सू जी दिना दियाई हुई है उना को लो पानी सुनी, गुरू दी तांग जागी, गुरू दी शर्म चाहे, बारा साल गाकरी सेवा नवाई, बत्तन साफ कीते, गुरू नहलाया, गुरू साफ दे बस्तन साफ कीते, यह साब करकर आके जड़ा ओ परवान होए ने, असी जड़ा सवाल है तो अड़ा, के ठारा बारी गंगाते गए, गुर गदी ते बराज मान होन पो तो पहला गुरू अमर्दास पास चाहे, जड़ो उन्नी मी बारी गए ना, फिरो गंगाते नौनी गए, पीरत उद्दम सत्कुर किया, सब लोग उद्रन अर्था, नावन पुर्भ अपीच, गुर सत्कुर द जीत, इन्हों अपीच भी केंदेया, ए अपीच जीत जेड़ा चंदरमादा सत्मान शत्तर है, जी, इस नौन दे उत्ते बैशनमत दे लोग कुरुक शित्तर ते हर दोवार, अपने दुश्मना ते जित प्रापत कर ली नौन जाते हूं देसी, पाच्छा जी सानू फर्व सत्गुरू जीते दरशने, फिर तो अड़ी बुरी मतिता जड़ी मैया ले जानी है, यानि पुरी मत साड़ा दुश्मन जेड़ा पिल्लकुल, अभी जीत जेड़ा दुश्मन है, जीत उसी दूश्मन ते जित परापत करनी है, जीदे दुश्मन को अड़ी अंदर बैठ पहले पहले तिन पाच्छा गुर्णानक पाच्छा जी गुर्णानक पाच्छा जी गुरू अंगत पाच्छा जी ते गुरू अमर्दास पाच्छा जी इनागा प्रकाश वसाख मी ने था है जी यानि कहने तो पाव है कि विसाख विसाखी ते सिर्जना ही नहीं होई और वड़े-वड़े कारज भी विसाखी दे दिन ही होई ने यही कास तरह हम चन्बंग समझ लियो साधू संबन मंग तरम चलावन संत उबार दुष्चवन को मूल उपारन साथ संगत जी गुरुगोविन से जी ने ता अपने मकसद नूँ अपने बच्चना विच्छ सानु दासी देता कि तरम चलावन वास्ते दुष्टानू मुक घृफलिन संगत को साथ विच्छ से विचार कर रहां कि किस तरह गृफल तो खाल सा बढूलिया । नो ऑने हुँग दोनुं शहीद गुरू सहवान जी दा परकाश भी बसाख मेने दाइंग है जो तूसी कलेंडर देखने हैं ए पंज गुरू सहवान दा परकाश जीड़ा बसाख देबेच वया दूजह बसाख खी ते जदो से क्की काफी फैल गई गुरू आंग पातश्छा जी ने ते उसे बुटे नूं अपने प्यार दे नार, ते रुहानिया दे नार सिंजया, ते गुरू अम्ददास पाथच्छाजी टे टेम दे उत्ते उना सििख्ष इन्ही फैल गई केुरू पाथच्छाजी ने बाई मंझीया स्तापत कितनीया ते बबंजा पीड़े स्थापत कीते हैं, होने इना बाई मंजियां ते बबंजा पीड़े, संगती नहीं होगी, संगता आपसवेच मिलके संगती पाप दे नल बैठना बड़ा ज़ुरी सी, पाच्छा जी ने परमहास पाई पारो जुलका जी नू उदेश नल एस उदेश होकम कीता के तुसी बसाखी दा पुर्ब गोईंदवाल साब दे अंदर अराम करो, पहली बारी जीड़ी सिख इतिहास दे अंदर बसाखी या गोईंदवाल साब दे अंदर गुरु अमदास पाच्छा जीने मैं आई